नमस्कार मैं हूं मैं यूरी स्रवास तब आप देख रहे हैं प्राइम टीवी रुख करते हैं खबरों की ओर कॉंग्रेस के वरिष्ट नेता राहूल गांधी के लंदन वाले बयान कोले कर बीजेपी आक्रमक रुख अपनाए हुए है और लगातार उनसे माफी मांगने की मांग कर रही है वहीं बीजेपी के राष्टी अध्यक जेपी नड़ा ने राहूल गांधी पर हमला बोला है और कहा है कि राहूल गांधी विदेशी धर्ती पर देश को संसत का अपमान कर रही है उसका प्रतिकार इसी देश की जन्ता ने किया था आपके सार्शन को खार भेका था किसी विदेशी ताकत ने नहीं राहूल गार्दी जी आप विदेशी धर्ती पर भारत को बदनाम कर रहे हैं जबकि आज दुनिया में भारत को सलाम कर रही है दुनिया इटली के PM ने हमारे प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी जी को सबसे लवेवल PM कहा है World Bank से लेकर IMF तक ने भारत के विकास गाता की सराना की है जर्मनी के चांसलर ने भारत के विकास को अद्बुत बताया है अमरीका, फ्रांस, जापान, आस्ट्रेलिया, रूस, ब्रिटेंग, यूए, साउधी अरब, सही तमाम देश प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी जी को ये नित्रतों की सराना कर रहे है लेकिन राहूल गांदी जी देश का अप्मान आप कर रहे है ये है राहूल गांदी की समझ, ये है राहूल गांदी कहते हैं कि भारत राष्ट नहीं बलकि राज्यों का एक संग है जिसे राष्ट के रूप में भारत में विश्वासी नहीं है, उसकी सोच पर क्या कहा जा सकता है राहुल गांधी जी भारत Mother of Democracy है जिसने पूरी दुनिया को लोकतांतर की शिक्षा दी है दुनिया की कोई ताकत भारत के लोकतांतर की परंपराओं को लुक्सान नहीं पहुंचा सकती है राहुल गांधी आज आपको आपकी पार्टी की देश में कोई सुनता नहीं है देश की जमता आप पर विश्वास नहीं करती है यही कारण है कि आज आपकी पार्टी को देश से लगबग सफाया हो चुका है जब भी भारत में संसत का सत्र शुरू होने वाला होता है कोई डॉक्यमेंटरी आजाती है कभी कोई विदेशी अकवार की रिपोर्ट को लेकर हंगामा किया जाता है कहा जाता है कि ताली एक हाथ से नहीं बचती है मगर मुझे ऐसा लगता है कि यह एक हाथ तो साथ समुदर पार और दूसरा यहां के दोनों मिल करके ऐसी ताली बजाते है अपने देश को भी बदनाम कर रहे है और मुझे इसमें कोई संकोच नहीं होता कि आखिर भारत विरोधी जॉर्ज सोरस और रावल गांदी की भाषा एक जैसी क्यों है आखिर क्यों पाकिस्तान और कॉंग्रिस की भाषा एक जैसी है आखिर क्यों देश विरोधी कॉंग्रिस नेताओं की भाषा एक जैसी है वे देशी ताक्तें भारत में को कमजोर और मजबूर गड़ बंदन की सरकार चाहती है ताकि वे अपनी आवशक्ताओं के अनुसार अपने फायदे में सरकार का उप्योग कर सकें भारत को कमजोर और डीप स्टेट का शर्यंतर है जिसमें कॉंग्रेस सही तथा कतित लिफ्ट लिबरल्स मिले हुए है पर इस देश के करोड़ों देश भक नागरिक कॉंग्रेस और विदेशी शर्यंतर कारियों की इन मनसुबों को कभी काम्याब नहीं होने देश का विवानसू राहूल गांधी के लंदन वाले बयान को लेकर बी जेपी लगातार उनसे माफी मांगने की मांग कर रही है वहीं जेपी नड़ा का भी इसको लेकर बयान सामने आ गया है उन्होंने राहूल गांधी पर जमकर निशाना साधा है का फेज टू चलना है फेज टू का चौथा दिन कल पीत गया आज पांचवा दिन है और बेपक्ष जहां जेपी सी की मांग कर रहा है वहां पक्ष लगतार राहूल गाधी से सामुहिक तौर से माफी मांगने की बात पर अरा हुआ है उसको देखते हुए आपको बताएं कि आज भारती जनता पाईटी के वाष्ट्रिया जेपी नगडा ने प्रैस वारता की प्रैस वारता मुने ने जमकर राहूल गाधी पर निसाना साधा और पताया कि राहूल गाधी को माथी मांगनी पड़ेगी और उन्हें उन्हें ने कहा है कि जो वाश्ट भी वोधी टूलकित है उनके वो इस हिस्सा बन गए है ताथी आरोप लगाते हुए मयूरी उन्होंने कहा कि कॉंगेस पार्टी के नेता क्यों आखिर ऐसे एक वित्त करते हैं जैसे और उन्होंने भी अपने प्रेस कॉंदेश पे आरोप लगाते हुए कि कॉंग्रेस के नेता जवाब देंगे अब देखने लिवाची होगी कि वाहुल गादी कर जहां बोल चुके है कि मुझे जब बोलने का मौका दिया जागा एक लोगसभा के सदस्य के तौर पे तो मैं अपनी बात को रखूंगा जो मेरे पक्षा उसको कहूंगा मगर अभ कि बैठिके हो रही है साथी उन्होंने कहा कि देख के जो 130 करोज नागरिक है उनके तमाम मुन हैं उनके साथ हनन हो रहा है वाहुल गांधी ने कहा मेरे खिलाफ मंत्रियों को उतारा गया मुझे सदन में बोलने का मौका दिया जाए जैसे आप देख रही है कि सदन की चार दिंकी काराई के दौरान चाहे बात करें प्यूश गोईल जो की केंद्रियों मंत्री है ऐसे तमाम मंत्रियों के द्वारा लगातार संसत धहुन के अंदर में राहुल गादी के दिये गए बयान को लेकर लगातार सवाल जो पूछा सब्सक्राइब कर देखा कि अपने मुद्दे पर अपने जो आरोप लगे हैं उस पर क्या अश्पष्टी करन देते हैं अगर उन्हें मौका मिलता है तू जह दनेबाद विए भी लिए ल시는 के लिए लेकिन राहूल गान्दी जी हो मैं हो इस वह राहूल गांधी के विदेश में दिये बयान को लेकर आध़ depends की और राहूल गांधी पर जमकर निशान साधा तढ़गे वाद tecniden आई आपको एक बार सुना आते हैं जिसने पूरी दुनिया को लोगतांतर की शिक्षा दी है दुनिया की कोई ताकत भारत के लोगतांतर की परंपराओं को नुकसान नहीं पहुंचा सकती है राहुल गांधी आज आपको आपकी पार्टी की देश में कोई सुनता नहीं है देश की जमता आप पर विश्वास नहीं करती है यही कारण है कि आज आपकी पार्टी को देश से लगबग सफाया हो चुका है सीम योगी का आज मुरादाबाद वरारसी दौरा है सीम योगी सुबह 11 बचकर 25 मिनट पर अमोसी एरपोर्ट से मुरादाबाद के लिए रवाना होंगे जहां मुकमंतरी योगी आदितनात मुरादाबाद में तीर्तिकर महावीर बिस्वीद्याले की दिख्षांत समारों में शिर्कत करेंगे इसके बाद सीम योगी वरारसी के लिए रवाना होंगे वहां पियम मोदी के आगमन के तयारीों को पर खेंगे और विकासकारों की समिख्षा करेंगे बतादे प्रधान मंति नरेंड मुदी 24 मार्च को वरारसी दौरे पर आएंगे इस दोरान पीम मोधी का इपरियोजनाओं का लोकारपड़ा शिलन्यास करेंगे बतादें सियम योगी आज मुराधावाद और वरार्सी जाएंगे जहां तमाम कारकरमों में शुरकत करेंगे बता दे सियम योगी महवीर विश्विद्याले के दिख्षांत समारों में शुर्कत करेंगे वहीं सियम योगी वारार्सी भी जाएंगे जहां पिया मोदी के आगमन को लेकर हुई तयारियों का जायजा लेंगे और इस खाबर पर अधिक जानकारी के साथ हमारे समवादाता विवेक हम से जुड़ चुके हैं विवेक सियम योगी का आज मुरादाबाद वारार्सी दौरा है क्या कुछ खास रहने वाला है क्या कुछ पूरा शेड्यूल है मुरादाबाद इसके बाद वारारसी के दौरे पर अधिक जाएंगे करेंगे चारी करेंगे जाएंगे तर यारियों का वो जाओजा भी लेगे जानेंगे और सब्सक्राइब लिवेक जरेंगे वह जो अभी ते तरी भूतर जाएंडे जाक्त आएगे जाक्त आपरेटर मंक्रे लुट्री के बात्षीत करिंड जाएं किस्सा पैयार हुआ है, कि आपके लिए गजित बात्युतिया अचल रही है, इसको आप आप तरी बुर्द करेंगे दूचि अगए गजिए लेकित रह वन्ने वाले हैं डाउजरा था जब ह्तार थे लिए वर्फे वारा वरा न्युतिना इसके पड़े मुखंस्यूत्री फुद ही आप्रुद में हम जोड़े को मत्साव निए विए चैने यह पूरी हो गया है विवेक जिससर अभी आपने बताया कि पहुचेंगे और उसी की तैयारियों को लेकर सियम योगी इसका जाइजा लेंगे वरार्सी में भी कितनी तैयारिया कर ली गई है प्यम की आगमन को लेकर वरार्सी में पहुचेंगे तैयारियों को लेकर आपने तैयारियों को लेकर सियम भी कितनी पहुचेंगे तैयारियों को लेकर से यहां को लेकर से लेकर समय करना गयाए बिवेक पिया मोधी वरारसी के दौरे पर आएंगे इस दौरान पिया मोधी कई परियोजनाओं का लोकार पर आशिल अन्यास करेंगे तो कासी की जन्ता को क्या कुछ मिल सकता है? बिवेक परियृष्णाओं का लोकारे पर आशिल परियृणाओं के दौराएंगे जन्ता को और आशिल न्ति के दौराइंगे। कि अधने बाद भी वेक तमाम जानकारियों के लिए लोगसभा चुनाओं को लेकर पार्टियां रणनीती बनाने में जुड़ गई हैं जहां आज अखलेश यादव कोलकता पहुचेंगे जहां 18 और 19 मार्च को कोलकता में समाजवादी पार्टी की राष्टी कारकार्णी की बैठक होगी इससे पहले सपा के कारकरता ने शहर में पोश्टर और बैनर से पढ़ चुका है खास बात यह है कि कोलकत तकी इस दौरी की दौरान अखलेश पार्टी कारकरताओं को भी संबोधित करेंगे इसके लिए 400 सीटों वाला ओडिटोरियम भी तयार हो चुका है बतादे कि श्राम पांच बज़े सी अममता बैनर जी से अखलेश यादव मुलाकात करेंगे रादे सपा का मिशन 2024 को लेकर एक्शन मोड में नजर आ रही है और इस ख़बर पर हमारे समवादाता आप बिवेक हम से जुड़ेंगे बिवेक लोगसभा चुनाओ को लेकर पार्टिया रणीती बनाने में जुड़ गई है वहीं सपा एक्शन मोड में नजर आ रही है आज अखलेश यादव कोलकता पहुचेंगे क्या कुछ खास रहने वाला है जोड़ा बारे में आजरी बाता कुछ थी और तोबिस के लुड़ा पनाओ को देखते हुए विपत्स है कुछे एक पास लाने के प्रयाज दू़ गया है और इस तरीके से हमने पहले पहले एक महाँ जड़बंदम विपत्स का देखा था तो फूई तरीके से उनका लागा और से पाते हैं जोगी है लिए एक में आत रहत वी के लिल्वी अगया है अगमी ऑन विक तो अज़ जानता बाता से लेके लगफिरत अघक्षाद मेशाद करें, निज़ दीऊ को मार गाहिए लगद्वार थिए भी अंध्यो शर्जाज अगर अधोरी तेखवार Google में लगदार के लिए लिगदारी बात बदाश्य के दिएगा धिशन तंच है। पुरिष्या में नमीन पज्टाइग लगातार है, कर देखे लिए को सक्ता से पढ़े करके मुंस्मंते के पड़का शादिग है, तो देखे रहे हैं तो पूरे देश का दो भीपत है, वो एक दोते होने का प्राश कर रहा है, तो हरा कोई भी हो, तो कि भीपत के एक जुठ हो कर देखे थिर्ण भी थाथ कर देखे रहां करते हैं, कर देखे ऐसeur कर दिया मुंक्रिया मुंक्रिया मुंक्ण मघार मुंक्तbacks बनादिया मुंक्तbacks कर दो लिसाल अद्रके में अष्या हालिज राष्ता प्लान जब कर प्लाए था क्या उसके जो भी हार विखित आर्टा घर्का उतर्ट अधार पर शेल्याद के दूमिर जाते है लुखित , वो प्सकानिवर प्रात पर प्लाइब पर आज बदेखें तो समाजवारी पार्टी की राष्टी कारकार्णी की बैठक होगी कि तुमाम बड़े नेता 24 की चुनाओं को देखते हुए रर्णीटी बनाने वाले हैं और पार्टी को शिवपाल यादव का भी सांथ मिल गया है तो क्या कुछ बदलाओं देखने को मिलेगा प्रकोश खोटी आफ दिया कि लेका, बहुत कर दिया है। को श्रतावार्वादू जीया मुझा है. nessa सब्सक्रों गधिर्टीपाइटीी नेना जलज इस कमें इसे मंख जो है. नहीं हम फ्रहा खारकृती के लिए भाजकों और मुरुथार पाम jakयोत पिरृत की अंदेटाय काही आपली कीुछ, खार्टेठी प्रकृतर निया है कि अधिकार भी हो तप्राइब रेकित निखान है तो है प्रकृतर प्रादेन स्थोट्या जाए कि अधिकार लिए अगाही थे मार्जकृतर निखाई जाना जारा है उनको रिवर्ड दिया जारा रहा उनको समाने कर रहा और जो बड़े पद है जो दिम्मदारी प्रगले पद अनुभाई एक प्राने लताओं को लेड़ा है तुपालादा जाने के बाद इसले एक पर लाव दोगार है साथ समाने के लिए कापू बहता है जी धन्यवाद बिवेक तमाम जानकारियों के लिए दिली में कॉंग्रेस की केंदरी चुनाओ समिटी की बैठक आज होगी वहीं इस बैठक में करनाटक विधान सभा चुनाओ के लिए उम्मीदवारों के नाम पर भी चर्चा होगी इस बैठक में उम्मीदवारों के नाम की पहली लिस्ट जारी हो सकती है बता दें करनाटक चुनाओ को लेकर तयारिया तेज हो गई है इसके लिएकर लिष्ट भी आज जारी हो सकती है चुनाओं समीटी की बैठक होगी बैठक में उम्मीदवारों की लिष्ट पर चर्चा हो सकती है इस बैठक में उम्मीदवारों के नाम की पहली लिष्ट पर मुहर लग सकती है अगले कुछ महीनों में करनाटक बिदान सभा चुना होने हैं सूत्रों की मानत उमीदवारों की पहली लिस्ट 18 मार्च को जारी हो सकती है इसके पहले कॉंगरिस के सीर्स नहताओं ने करनाटक चुनाओं में टिकट बटवारे को लेकर राज्य के विजय पूरा में एक बैठा कर मन्थन किया था जानकारी के मताबिक राहुल गांधी के करनाटक दोरे से पहले पार्टी करीब 120 मिदवारों के नाम का एलान कर सकती है राहुल गांधी भी इस मार्च को करनाटक पहुचने वाले हैं राज्य के गावी में पार्टी की मेगा रैली में शामिल होंगे आज आजम खान से जुड़े तीन मुकदमों में सुनवाई होगी जहां मामले की सुनवाई MPMLA कोट में होगी बताने कि भड़काओ भासर दो जन प्रमार पत्र से जुड़ा मामला है और दो पैनकार्ड मामले में कोट में सुनवाई होगी आजम खान वी सी के जरीये बयान दर्च कराएंगे अब्दुल्ला तंजीन फातिमा कोट में बयान दर्च कराएंगे और इस खबर पर हमारे समवादाता विवांसू हमसे जुड़ेंगे पिवांसू आजम खान मामले में आज सुनवाई होगी क्या कुछ पूरी जानकारी बिवांसू आज़ भांसू से फिर से जुड़ने की कोशिश करेंगे और एक बार फिर से समवादाता विवांसू हमसे जुड़ेंगे के हैं विवांसु आज आजम खान से जुड़े तीन मुकद्बों पर सुनवाई होगी क्या कुछ पूरी जानकारी जी आपको बता दे कि आजम खान की मुस्किले कम होने का नाम नहीं ले रही है आज तीन मामलों में उनकी पेशी है विडियो कॉंफेंसिंग के माध्यम से उन को बताएं कि भरकाओं भाशन और दो जन्यत्माव पत्व दो पैनकाज मामले में आज सुनवाई होनी है और इस मामले में बात करें तो अब उनके पुत्र अब्दुल्ला आजम उनकी पत्मी तंजेमा फातिमा का भी बयान दर्ग कराएगी आपको बताएं कि आजम खान की सदस्टा वद्द कर दी गई सरकारी क्याम में बाधा डालने को लेकर साथ ही उनके पुत्र को स्वार से उनकी भी जो सदस्टा है जिदान सभा कि इसकी वद्द कर दी गई और लगतार देखा जाए तो आजम खान पर लगबद दर्दनों मुकदमें लगतार कावाई में है पहरी में है अब तीन मुकदमों में आज वीडियो कॉंसरेंसिंग के माध्यम से पेशी होगी अब देखने वाली बात यह होगी कि इन तों तीनों मामलों में कोट अपना क्या सेस्टा सुनाती है कि जी धन्यवाद व्यासूं तमाम जानकारियों के लिए संबल के चंदोसी इलाके में आलू कोल्ड इस्टोरिज के च्छत गिरने से आठ लोगों की मौत हो गई है ग्यारा लोगों को बचाया गया है अभी भी कुछ लोग और मलबे में दबे हैं NDRF और SDRF की टी में बचाओ अभियान चला रही है DIG शलब माथूर ने बताया कि अभी तक 11 लोगों को रेस्क्यू किया गया है 8 लोगों की मौत हुई है अभी भी कुछ लोग लापता है बचाओ अभियान अभी भी लगातार चल रहा है अभी तक 11 लोगों को रेस्क्यू किया गया है 8 लोगों की मौत हुई है अभी भी कुछ लोग लापता है बचाओ अभियान भी लगातार चल रहा है मुखमंत्री योगी आदितनात ने हादसे पर गहरा शोग जताते हुए घायलों के उचित उपचार कराने की निर्देश दिये हैं और मिर्तिकों के परजनों को 2 लाप की आर्थिक मदद का एहलान किया है और गंभीर घायलों को 50-50 हजार रुपे मिलेंगे मुबारक हम से जुड़ेंगे मुबारक चंदौसी के आलू कोल्ड इस्टोरिज में बड़ा हादसा हुआ है आठ लोगों की मौत हो गई है काई लोग गंभी रूप से घायल हुए है कैसे इतना बड़ा हादसा हुआ कि अग्यार हुआ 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 है में एवभारक आप मौके पर मौजूद है एक पर हमारे दस्तिकों को पूरी तस्वीर दिखाने की कोशिश करें यह ठाश्यार इस तश्वीर इस हमें द भी यह दया रही है और तस्मीर आपशी जारी है मुबारक अभी कितने लोगों को बाहर निकाल लिया गया है और कितने के और मल्मे में दबे होने की आश्रंका जटाए जा रही है कि अभी पता रही है कितना लोगा इसन दबे पाद है और इसमें आप अबारे साथ और सब्सक्राइब कितने का रही है। मुबारक इस पूरे मामले पर सीम योगी ने भी संग्यान लिया है मुआबजे का एलान किया है उन्होंने। मुबारक रेस्क्यू का कार चल रहा है अभी कितने देर और चल सकता है। मुबारक तमाम जानकारियों। अभी कि लिए इतना ही। आगे आपसे फिर होगी मुलाकात तब तक लिए देखते रहे प्राइम टीवी। आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस।